हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल gk tracker पे। आज हम इस वीडियो में हमारा जो इकोनॉमिक्स की सीरीज़ चल रही थी 1000 क्वेश्चन की, उसके भाग आठवें में आ गए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने देखे हैं, अभी तक हम 210 क्वेश्चंस को सात भागों में देख चुके हैं। चलिए आठवां भाग इसका शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, भारतीय स्टेट बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? देखिए, भारतीय स्टेट बैंक का राष्ट्रीयकरण 1955 में किया गया था। इससे पहले इसका नाम था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया इसका नाम था, लेकिन 1955 में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया इस बैंक का और नाम दिया गया भारतीय स्टेट बैंक। तो एक क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है, भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1955 में। ये भी पूछा जा सकता है, इंपीरियल भारतीय स्टेट बैंक पहले किस नाम से जाना जाता था? तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। अगला है, भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो यह स्थापना हुई थी 1985 में, ठीक है। अगला है, भारतीय जीवन बीमा की स्थापना, तो एलआईसी की बात करें तो एलआईसी की स्थापना होती है 1956 में, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत में बजट प्रणाली का संस्थापक किसे माना जाता है? तो भारत में बजट प्रणाली का संस्थापक माना जाता है जेम्स विल्सन को, ठीक है, जिन्होंने 1861 के आसपास में क्या किया था, भारत में बजट प्रणाली को इंट्रोड्यूस किया था। गणतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? तो गणतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था जॉन मथाई ने, ठीक है, 1950 में। अगला है, केंद्र को सर्वाधिक राजस्व की प्राप्ति किस कर से होती है? कर यानी कि टैक्स से होती है। तो जो सीमा शुल्क कर होता है उस कर से केंद्र को सबसे अधिक राजस्व की प्राप्ति होती है, ठीक है फ्रेंड्स। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन भी ये है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, चैलिया समिति का संबंध किससे था? तो चैलिया समिति का जो संबंध था यह था कर सुधारों से, ठीक है, कर सुधारों से था और 1991 में इस समिति की स्थापना होती है, ठीक है। टैक्सों में सुधार करने के लिए इस समिति का गठन किया गया था। अगला है, वह कर जिसे केंद्र सरकार लगाती है परंतु वसूली राज्य सरकार करती है, तो कौन सा कर है वह? केंद्रीय बिक्री कर। केंद्रीय बिक्री कर एक ऐसा कर है जिसको लगाती तो केंद्र सरकार है, ठीक है, लेकिन वसूल कौन करता है? राज्य सरकार। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय किसान आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो राष्ट्रीय किसान आयोग की स्थापना वर्ष 2004 में की गई थी और उसके जो अध्यक्ष थे इस आयोग के, सोमपाल इसके अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक सिंचित क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? तो सर्वाधिक सिंचित क्षेत्रफल वाला राज्य की बात करें तो वो है उत्तर प्रदेश, और अगर न्यूनतम सिंचित क्षेत्रफल वाले राज्य की बात करें तो वह है आसाम, ठीक है। और अगर क्षेत्रफल के प्रतिशत की दृष्टि से देखा जाए, यानी कि जिसका एरिया है और उसके परसेंट के हिसाब से, तो वह है पंजाब और सबसे कम है मिजोरम, ठीक है। अगला है, भारत की मुख्य खाद्य फसल कौन सी है? तो भारत की मुख्य खाद्य फसल है चावल, ठीक है।
अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी किस राज्य में होती है? तो कॉफ़ी का उत्पादन सबसे ज़्यादा कर्नाटक में होता है भारत में, ठीक है। और अगर विश्व की बात करें तो यह ब्राज़ील में होता है, ठीक है फ्रेंड्स। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक गन्ना किस राज्य में होता है? तो जो सर्वाधिक गन्ना होता है यह उत्तर प्रदेश में होता है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा गन्ना होता है। और अगर बात की जाए गेहूं की, तो गेहूं भी उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक होता है। अगर पूछे कि गेहूं किस राज्य में सर्वाधिक होता है तो उत्तर प्रदेश में। किस राज्य में सर्वाधिक दाल का उत्पादन होता है? तो मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा दाल का उत्पादन होता है, ठीक है। और अगर पूछे सोयाबीन के बारे में, सोयाबीन का भी मैक्सिमम उत्पादन कहाँ होता है? वो भी मध्य प्रदेश में होता है, ठीक है। इसके अलावा और चीज़ें देखें अगर, तो मक्का जो होता है, मक्का मक्का का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? आंध्रा में, ठीक है। आंध्र प्रदेश में मक्का का सर्वाधिक उत्पादन होता है, ठीक है। और अगर चावल की बात करें जो भारत का मुख्य खाद्य फसल है, तो यह बंगाल में सर्वाधिक होता है, ठीक है। और मोटा अनाज की बात करें कि भारत में मोटा अनाज सर्वाधिक किस राज्य में होता है? राजस्थान में सबसे ज़्यादा मोटा अनाज होता है, ठीक है। कॉफ़ी के बारे में हमने बता ही दिया है, कर्नाटक में, कर्नाटक में रेशम भी सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। और अगर मूंगफली के बारे में पूछें, मूंगफली सबसे ज़्यादा किस राज्य में होती है? तो यहाँ होती है गुजरात में, और कपास भी गुजरात में ही सबसे अधिक होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना कब लागू की गई थी? तो यह योजना लागू की गई थी 1999 में। पहली औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? तो पहली औद्योगिक नीति की घोषणा 6 अप्रैल 1948 में की गई थी श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा। नई औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? तो यह घोषणा की गई थी 24 जुलाई 1991 में। अगला प्रश्न है, कृषि के बाद रोजगार प्रदान करने वाला दूसरा सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? तो कपड़ा उद्योग जो है यह भारत में दूसरा सबसे बड़ा उद्योग है जो कि रोजगार प्रदान करता है। पहले नंबर पर कृषि है। जिला उद्योग केंद्र यानी कि डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्रीज सेंटर डीआईसी की स्थापना कब की गई थी? 1976 में, 76 या 77 में, ठीक है, 77 में की गई थी। अगला है, लघु उद्योगों में सुधार से संबंधित कौन सी समिति है? यह समिति कौन सी है? तो आबिद हुसैन समिति जो थी इसका संबंध था छोटे उद्योग थे उनमें सुधार से संबंधित, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब की गई थी? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 27 दिसंबर 1945 में की गई थी, ठीक है। ब्रेटन वुड सम्मेलन इसका, इसकी स्थापना का आधार था, ठीक है, ब्रेटन वुड सम्मेलन। और अगर बात करें आईबीआरडी की, यानी कि international bank for reconstruct and development, ठीक है, रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट, इसकी स्थापना भी 1945 में की गई थी। और ये दोनों मिला के ही वर्ल्ड बैंक बनाते हैं, ठीक है। तो विश्व बैंक की स्थापना कब की गई थी? 1945 में। आईबीआरडी को वर्ल्ड बैंक भी कहा जाता है, ठीक है। अगला है, आयात निर्यात बैंक की स्थापना कब की गई थी? आयात निर्यात यानी कि इन एक्सपोर्ट इंपोर्ट यानी कि एग्जिम बैंक, तो एग्जिम बैंक की स्थापना 1982 में की गई थी, ठीक है फ्रेंड्स।
अगला है, अर्थशास्त्र का उद्देश्य मानव समाज की प्रगति के नियम की खोज करना है, यह परिभाषा किसने दी थी? तो कार्ल मार्क्स ने कहा था कि अर्थशास्त्र का जो उद्देश्य है वो है मानव समाज की प्रगति के नियम की खोज करना। अगला है, अर्थशास्त्र कभी आदर्श विज्ञान होता है और कभी वास्तविक विज्ञान, यह कथन किसने कहा था? तो फ्रेडमैन का यह कथन था अर्थशास्त्र कभी आदर्श विज्ञान है और कभी वास्तविक। नकली मुद्रा असली मुद्रा को चलन से बाहर कर देती है, यह कौन सा नियम है? तो यह है ग्रीष्म का नियम, ठीक है। ग्रीष्म का नियम कहता है कि अगर मार्केट में दो प्रकार की मुद्राएं चल रही हैं, एक है और चल रही है असली मुद्रा और एक नकली मुद्रा, तो क्या होगा, जो नकली मुद्रा होगी वो असली मुद्रा का स्थान ले लेगी, ठीक है, जिससे अर्थव्यवस्था को नुकसान होता है। नकद लेन देन के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो फिशर नाम के एक अर्थशास्त्री थे जिन्होंने नकद लेन देन के सिद्धांत को दिया था। अगला प्रश्न है, विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया था? तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा विकास का सिद्धांत दिया गया था। जिन वस्तुओं के मूल्य में वृद्धि होने पर मांग बढ़ जाती है वो वस्तुएं क्या कहलाती हैं? गिफिन वस्तुएं, ठीक है। जहां पर मांग का नियम नहीं लगता है वो वस्तुएं कहलाती हैं गिफिन वस्तुएं। मांग का नियम क्या कहता है कि अगर किसी वस्तु की कीमतें बढ़ती है तो उसकी मांग अपने आप कम हो जाएगी, और अगर किसी वस्तु की मांग बढ़ती है तो उसकी कीमत अपने आप बढ़ जाएगी, ठीक है। मांग बढ़ती है तो ठीक है, तो ये था गिफिन वस्तुएं। अगला देखते हैं, शून्य आधारित बजट का सुझाव किसने दिया था? तो जीरो बेस बजटिंग का सुझाव किसने दिया था? पीटर पायर ने दिया था, ठीक है। शून्य आधारित बजट का मतलब होता है कि बिल्कुल नए सिरे से बजट को तैयार करना, ठीक है, जिसमें जो पिछला बजट था उसको कोई भी महत्व नहीं रह जाता है, बिल्कुल नए सिरे से एक नया बजट तैयार करना। किसने दिया था ये? पीटर पायर ने। तो ये था हमारा इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन सीरीज़ का आठवां भाग, जिसमें हमने 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखा है। क्वेश्चंस की संख्या 240 तक पहुंच चुकी है, बहुत ही जल्दी हम इसको कंप्लीट कर देंगे, ठीक है फ्रेंड्स। 8 भाग बन चुके हैं, अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। अगर आपको चैनल ये वीडियो पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें। Thank you friends.